अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। आज आपके लेकर आई हूँ लोबिया की मज़ेदार और स्पाइसी सी चाट। तो यहाँ देखिए ये लोबिया है जिसको मैंने दो घंटे के लिए भिगो दिया था और भिगोने के बाद मैंने इसको अच्छे से बॉयल कर लिया था। इसको इतना बॉयल करना है कि इसके छिलके ना हटें। तो जैसे देखें मैंने इसको बॉयल किया, इसके छिलके नहीं हटें। आप ये वाली भी लोबिया ले सकते हैं, आप वाइट वाली भी लोबिया भी ले सकते हैं। तो इसकी जो चाट है वो बहुत मज़े की बनती है। यहाँ मैंने लिया है वन टेबल स्पून कुकिंग ऑयल और इसमें डाल देंगे इस लोबिया को। इसको यहाँ हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे ताकि इसमें मज़ेदार सा टेस्ट आ जाए और प्यारी सी खुशबू आ जाए। अब इसमें जो मसाले डालूंगी वो आपको दिखाती भी हूँ और बताती भी हूँ कि इसमें कौन से मसाले हमने ऐड करने हैं। तो अगर आप ज़्यादा चाट बनाएंगे तो आप मसालों की क्वांटिटी को बढ़ा दीजिएगा, अगर आप कम बनाएंगे तो उसकी मसालों की क्वांटिटी को आप कम कर दीजिएगा। हस्ब ज़ायका नमक, हाफ टी स्पून कुटी हुई मिर्ची। आपको फ्लेम को बिल्कुल लाइट रखना है, हाई नहीं करना है, बिल्कुल लाइट करना है। यहाँ देखिए मैंने थोड़ा सा चाट मसाला लिया है जो सिर्फ खुशबू के लिए डालेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं लेंगे, थोड़ा सा लिया है मैंने। हाफ टेबल स्पून डाला मैंने इसमें ऑरिगेनो। यहाँ मैंने लिया है थोड़ा सा मसाला, ये मसाला है। यहाँ मैंने धनिया लिया था और ज़ीरा लिया था जिसको मैंने भून लिया था और भूनने के बाद इसको मैंने इस तरह से पाउडर बना लिया है। तो इस तरह से पाउडर बना के आप रख लें और जो भी वेजिटेबल बनाएं इसमें इसको डाला करें। कोई चाट बनाएं उसमें भी डालें तो बहुत अच्छी सी खुशबू आती है। तो ये भी हम खुशबू के लिए डालेंगे थोड़ा सा और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको यहाँ पाँच मिनट के लिए पकने देंगे मसालों के साथ। वैसे तो आपने चाट बहुत ज़्यादा खाई होंगी इस तरह से लोबिया की, लेकिन जिस तरह से मैं बना रही हूँ इस तरह से चाट आपने नहीं खाई होगी। तो प्लीज़ इसको बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि कैसी बनी है चाट। यहाँ इसको देखिए पाँच मिनट हो गए, अब निकाल लेते हैं क्योंकि बहुत लाइट से देखें इस तरह से ब्राउन हो गया और क्रिस्पी हो गए इसके छिलके जो हैं, जो ऊपर से छिलके होते हैं इसके, वो क्रिस्पी हो गए। तो अब इसको हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इनको निकाल लेंगे। ये देखें यहाँ मैंने सारी लोबिया जो है निकाल ली है, बहुत मज़े की और बहुत ही स्पाइसी बनी है, खुशबूदार। अब इसको चाट को जो है हम रेडी कर लेते हैं। अगर आप चाहें तो इसको आप ऐसे भी खा सकते हैं, अगर आप चाहें तो इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो ऐड करेंगे। यहाँ मैंने ली है एक छोटी प्याज और इसको मैंने इस तरह से काट लिया है, चॉप कर लिया है और अच्छे से वॉश कर लिया है दो से तीन पानी से, क्योंकि प्याज जो है इसमें थोड़ी स्मेल होती है और हम बना रहे हैं चाट तो अच्छा नहीं लगेगा इसके अंदर कि इसमें स्मेल आए। तो इसको हम डाल देंगे इसमें। ये टू टेबल स्पून है, बहुत ज़्यादा प्याज नहीं डालेंगे, नॉर्मल डालेंगे। ये है बारीक कटा हुआ खीरा, बिल्कुल फ्रेश है ये।
एक अदद ली मैंने हरी मिर्ची, इस तरह से मैंने बारीक काट ली है। अगर आप स्पाइसी बहुत ज़्यादा खाते हैं तो आप दो भी ले सकते हैं, तीन भी ले सकते हैं। तो यहाँ मैंने ली है एक, क्योंकि चाट में अगर स्पाइसी बहुत ज़्यादा हो जाता है, बहुत ज़्यादा मिर्चें हो जाती हैं तो फिर वो खाई नहीं जाती, इसलिए नॉर्मल रखना चाहिए। एक अदद लिया मैंने लाल टमाटर, जिसको मैंने बारीक से काट लिया है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अगर आपको खट्टा पसंद है तो आप इसमें इमली का पल्प भी डाल सकते हैं और लेमन भी डाल सकते हैं। तो मैं इसमें डालूँगी लेमन, हाफ लेमन डालूँगी, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे। ये लेमन के मैंने सीड्स जो थे वो निकाल दिए हैं और लेमन डाल देंगे इसमें। अगर आपको इसमें दही ऐड करना है तो आप इसमें दही भी डाल सकते हैं, लेकिन उसकी शर्त ये है कि आप इसमें ना लेमन यूज़ करेंगे, ना ही आप इसमें इमली का पल्प यूज़ करेंगे, आप सिर्फ दही डालेंगे इसमें। इसका लेमन जो है वो भी हमने अच्छे से मिक्स कर दिया और उसमें जो हमने चीज़ें ऐड की हैं उसको भी अच्छे से मिक्स कर दिया है। और ये चाट जो है वो अच्छी सी प्लेट में निकाल लेंगे, खूबसूरत सी। यहाँ लिए मैंने दो पापड़ियाँ, इस तरह से ये जो चाट में डालते हैं तो इसको हम तोड़ लेंगे, अच्छे से बारीक कर लेंगे और फिर इसमें डाल के खाएंगे। तो ये घर में भी बना सकते हैं, वैसे ही जैसे हम आटा गूंथते हैं रोटी बनाने का, उस तरह से आप आटा गूंथ लें और छोटी छोटी सी इस तरह से रोटी बना लें और उसको ऑयल में अच्छे से कड़क कर लें। तो ये इस तरह से घर में बन जाती हैं और मार्केट से भी मिलती हैं। तो मैंने ये मार्केट से मंगवाई थी। इस तरह से देखिए इसको मैंने बारीक कर लिया है। अब इसको इस पर डाल देंगे अच्छे से। अब इस पर डाल देंगे थोड़ा सा चाट मसाला और ये थोड़ा सा डालेंगे हम मसाला, वो है जो हम दही बड़ों में यूज़ करते हैं। तो ये दही बड़ों का मसाला ये भी डाल दिया हमने थोड़ा सा, ताकि अच्छी सी खुशबू भी आए और बहुत मज़े का टेस्ट भी लगे इसका। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की छोटी सी रेसिपी पसंद आई होगी। मसाला और पापड़ी डालने के बाद इसमें हम ये हरा धनिया है फ्रेश, इसको बारीक से काट लेंगे और उस पर डाल देंगे। कुछ लोग होते हैं जिनको बहुत ज़्यादा पसंद होता है मायोनीज़, तो उसमें आप मायोनीज़ भी डाल के खा सकते हैं, तो बहुत मज़े का लगेगा। तो मैंने इसको इस तरह से बनाया है, तो आप इस तरह भी इसको ट्राई कर सकते हैं। तो यकीन करें बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही ज़्यादा खुशबूदार चाट बनी है। उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की छोटी सी रेसिपी पसंद आई होगी। तो प्लीज़ को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा अपनी फैमिली के साथ और अपने दोस्तों के साथ। और जो भी फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन पर प्रेस कर दें ताकि मैं जो भी वीडियो लेकर आऊँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। लोबिया को इस तरह से बॉयल करके आप फ्रीज़र में रख सकते हैं और जब आपके घर कोई मेहमान आए अचानक से तो आप आराम से इस तरह से लोबिया की चाट बना सकते हैं। तो बहुत ही मज़े की लगेगी और बहुत ही ज़बरदस्त भी लगेगी। तो बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा, आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। तो चलती हूँ, फिर लेकर आती हूँ आपके लिए एक अच्छी सी वीडियो। जब तक अपना और अपनी फैमिली का बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे और मेरी फैमिली को अपनी दुआ में याद रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।